Hello everyone, welcome to Missile Classes. My dear student, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं English Core के सेट नंबर वन यानी क्लास इलेवन के जो एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है आपके सेवन मई से, उसी के रिगार्डिंग आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं English Core के मॉडल सेट नंबर वन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छी तरह से हम लोग डिस्कस करेंगे। तो my dear student, कोई भी कैंडिडेट अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। आज मैं जो भी क्वेश्चन आप लोगों को मैं बताऊं बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इससे पहले मैंने history, geography, economics, political science का वीडियो बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस कर चुके हैं हम लोग। तो कोई भी कैंडिडेट अगर नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप अच्छी तरह से देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग बिना देर किए क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो पहला की क्वेश्चन आपके सामने आता है क्या, पैसेज। यानी पैसेज को आप अगर अच्छी तरह से रीड करते हैं, पैसेज को अगर आप अच्छी तरह से पढ़ते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपसे पाँच मार्क्स आपके इजी से आ सकता है। आपको क्या करना है, पैसेज को इजी से स्टडी करना है। My dear student, आज हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं ये है मॉडल सेट नंबर वन। इसी तरह से मैं आपको पांच मॉडल सेट करवाऊंगा एग्जाम से पहले पहले, और मैं विश्वास के साथ ये कह सकता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे इन्हीं पांच सेट से रिलेटेड होंगे, चाहे वो आर्ट्स के हो, कॉमर्स के हो या साइंस से रिलेटेड हो। तो my dear student, video को आपको क्या करना है, सबसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें, है ना। तो हम लोग चलते हैं सबसे पहले पैसेज की ओर। पैसेज को हम लोग ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं, फिर हम लोग क्वेश्चन की ओर चलेंगे। क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा आप लोग। Edison was born on eleventh February अठारह सौ यानी 1847 इन अमेरिका। एडिसन जो एक व्यक्ति है, अल्बर्ट एडिसन एक व्यक्ति है, उनका जन्म हुआ था ग्यारह फरवरी अठारह सौ सैंतालीस को, कहाँ पे, अमेरिका में। ये क्वेश्चन बन सकता है। He was a great scientist, वह एक महान साइंटिस्ट थे। At the age of eighteen he setup his laboratory, यानी जब उसका आयु अठारह साल का हुआ था तब उन्हें अपने सेटअप किया था अपने लाइब्रेरी को। He made several experiment and invented how to send more than one message along a wire. He invented a talking machine, electric bulb, electric fan, improved telegraph, telephone and a typewriter. He produced the first talking film. He was good employer and he was sympathetic to his employers. He had to leave many jobs become because no one expected expected Millikan liked him. Uh, with the help of General Lefort, his static and factory, he had Help him with four hundred dollar for it. There invited the device that talk it was most funny. बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हम लोग जस्ट पैसेज को स्टडी किए और पैसेज के स्टडी करने के बाद हम लोगों को क्या पता चले कि अल्बर्ट एडिसन के बारे में पूछे जा रहे हैं। जो अल्बर्ट एडिसन एक साइंटिस्ट से, उसी से रिलेटेड ये पैसेज है। मैं पांच पैसेज बताऊंगा आपके एग्जाम से पहले पहले। ये पैसेज नंबर वन है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पैसेज नंबर टू, इसी तरह से हम लोग पैसेज नंबर फाइव तक डिस्कस करेंगे। तो बहुत इजी है। हम लोग सबसे पहले क्वेश्चन को चलते हैं। जो क्वेश्चन है आप बहुत ही इजी तरह से बना सकते हैं। ये क्वेश्चन आप खुद ही अगर पैसेज को अच्छी तरह से रीड करते हैं तो क्वेश्चन को खुद बना सकते हैं। लिखा है क्या कि अल्बर्ट एडिसन वाज ए क्या थे? अल्बर्ट एडिसन एक साइंटिस्ट थे। जस्ट कितना सिंपल सा क्वेश्चन, अल्बर्ट एडिसन क्या थे? एक साइंटिस्ट थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ईजिली है, बना सकते हैं आप लोग। व्हाट डिड ही इन्वेंट, तो उन्होंने क्या इन्वेंट किया था? Electric bulb, electric fan, telephone, typewriter, यानी ऑप्शन नंबर सी। अभी हम लोग जस्ट पढ़ें, इसमें कोई दिक्कतें होनी नहीं चाहिए। अगला क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है with the help of general Leffler his. तो जनरल लेफ्टर मतलब क्या किए थे? तो इस, इसका जो सही उत्तर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, इनका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अभी हम लोग जस्ट पढ़े इसी के बारे में। तो अगला क्वेश्चन है, सबसे इंपॉर्टेंट ये है क्वेश्चन नंबर फोर कि मीनिंग पता होना चाहिए। अगर आप मीनिंग आपको पता नहीं है तो आप नहीं बना सकते हैं। क्वेश्चन है कि given the meaning of several, several का मीनिंग क्या होता है? वायरस। सेवरल का मीनिंग क्या होना चाहिए? वायरस। ऑप्शन नंबर बी इनका ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है general Leffler had help Edison with dash to set up a factory. Factory को कितना डॉलर पे वो सेटअप किए थे? तो हम लोग अभी जस्ट स्टडी किए थे यहाँ पे कितना डॉलर पे सेटअप किए थे, तो याद रखिएगा कितना, four hundred dollar, four thousand dollar. तो फोर थाउजेंड डॉलर इनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इनका सही उत्तर होगा। तो मुझे पता चला कि अभी तक कि अगर कोई भी कैंडिडेट अगर अच्छी तरह से पैसेज को रीड करते हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि पाँच में से पाँच मार्क्स यहाँ से आप आसानी से ला सकते हैं, उठा सकते हैं। तो अगर अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। आप जो भी क्वेश्चन की ओर हम लोग चलेंगे, आप यहाँ से आपका स्टार्ट होता है ग्रामर पार्ट, लेटर राइटिंग के बारे में, यानी किस प्रकार से लेटर राइटिंग दायां लिखा जाए, बायां लिखा जाए, एड्रेस कहाँ लिखना चाहिए, सबसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन बनेंगे। तो माय डियर स्टूडेंट, इससे रिलेटेड मैं बहुत, उम, सारा वीडियो बना चुका हूँ, तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि उससे बाहर आपसे नहीं पूछे जाएंगे। तो क्वेश्चन मैं फटाफट फटाफट आप लोगों को मैं बताऊँ। क्वेश्चन है कि in notice making notes are written only in, तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए क्या हो जाएगा? प्रैप्स। क्या होना चाहिए? प्रैप्स, ऑप्शन नंबर फ्रैप्स इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन चलते हैं।
क्वेश्चन है कि notes should be in dash form, जो नोट्स है वो शुड बी फ्रॉम कहाँ से होना चाहिए, शॉर्ट्स। नोट्स जो है, जो नोट्स है वो शॉर्ट्स होना चाहिए। सभी को पता है कि जो हम लोग नोटिस लिखते हैं वो बहुत ही शॉर्ट में होना चाहिए। और ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8 हर एक साल पूछे जाते हैं और ये साल भी पूछे जाएंगे। क्वेश्चन है a formal letter started with, जो फॉर्मल लेटर हम लोग लिखते हैं वो फॉर्मल लेटर कहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, तो याद रखिएगा सेंडर्स एड्रेस, कहाँ से, सेंडर्स एड्रेस। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है letters to the editor are written to, जो हम लोग लेटर लिखते हैं उस एडिटर के बारे में, एडिटर के पास लिखते हैं वो किस क्या होता है, वो न्यूज़पेपर के बारे में हम लोग लिखते हैं, जो एडिटर को हम लोग राइटिंग करते हैं, यस या नो, लेटर के बारे में लिखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि reporting on, reporting of an event is done as, जो रिपोर्टिंग है, जो रिपोर्टिंग है उसका जो बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए a first hand information, option number A इनका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है the purpose of invitation to is to, तो जो इन पर्पस ऑफ इनविटेशन है इसका जो 11 नंबर क्वेश्चन है इसका जो बिल्कुल सही उत्तर होगा invite, option number invite, option number A. अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन है आपके पास will while writing articles where should be written mention his her name, तो हम लोग मेंशन जो करते हैं वो क्या करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग क्या करते हैं, तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए at the end, option number हम लोग मेंशन लास्ट में करते हैं एट द एंड। अगला क्वेश्चन चल जाए, choose the grammatically correct sentence for the given jumped word. Most important question है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाना चाहिए वो हो जाएगा option number C, physically exercise is essential for good health, option number C इनका राइट आंसर हो जाएगा। जितना भी क्वेश्चन बता रहा हूँ my dear student, आप लोग अगर अच्छी तरह से पढ़ाई करते होंगे तो my dear student मैं उम्मीद करता हूँ कि इससे बाहर आपसे नहीं पूछे जाएंगे। और जो भी क्वेश्चन आएंगे आपके जो एग्जाम होने स्टार्ट होने वाला है 7 मई से, उसी टाइम आपका एग्जाम में यही सब क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं पार्ट 1 यानी Model Set नंबर 1, इसके बाद हम लोग Model Set नंबर 2 के बारे में भी हम लोग अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन के प्रोटोस इज डैश ऑनरेबल मैन, तो क्या होना चाहिए, अब यहाँ ए एन द का बारे प्रयोग करना है तो सभी को पता है कि ए एन द का प्रयोग यहाँ ऑनरेबल लिखा हुआ है, ओ से स्टार्ट हो रहा है तो ओ क्या है, ओ एच साइलेंट होता है तो ओ से स्टार्ट होता है, तो इसका बारे में हम लोग जहाँ ओ लगते हैं वहाँ एन लगाते हैं, जहाँ ए एन जहाँ लगाना चाहिए वो कहाँ लगाते हैं, ए सिंगल व्यक्ति के लिए एन वहाँ लगाते हैं जहाँ वर्ब, वर्ब रहते हैं, क्या रहते हैं article, A I A I E O U, जहाँ रहते जो भी वर्ड यहाँ से स्टार्ट होता है ए आई ओ यू से, तो हम लोग वहाँ पे ए एन का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन चलते हैं, I dash letter a letter when the bell rang, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हमारे स्टूडेंट इसका जो बिल्कुल सही उत्तर होना चाहिए was writing, option number B इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the doctor rubbed the child, child with, जो रबर्ड द चाइल्ड है उसके बारे में आपसे कहा गया है तो इसका हो जाएगा टॉवेल, ऑप्शन नंबर बी इनका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, the doctor given.
Gives dash to the mother, जो डॉक्टर है वो गिव्स इंजेक्शन जो देते हैं हम लोग कैसे इंजेक्शन देते हैं, ए इंजेक्शन होना चाहिए, ए टॉनिक होना चाहिए, ए टेबलेट होना चाहिए, नॉन ऑफ दिस। तो इसको जो राइट आंसर हो जाना चाहिए ए एन एन इंजेक्शन, क्योंकि मैंने अभी जस्ट आपको बताया क्या कि आई के साथ अभी ए का प्रयोग हम लोग नहीं करेंगे, ए एन का प्रयोग करेंगे। तो चलिए अब लोग हम लोग चलते हैं पोएट्री की ओर, यानी पोएम की ओर हम लोग मूव करते हैं। तो पोएम से रिलेटेड आपके तीन चार तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो देखते हैं। Read the following extra and answer the question from 18 to 21, यानी तीन क्वेश्चन है, आपको इसी से पढ़ना है। चलिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन से पहले आपके पास कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसको सबसे पहले अच्छी तरह से स्टडी करें। A sweet face my mother's that was before I was born and the sea which appears to have change changed less was there travelling transient fit. ये आपके सेंटेंस है, यानी अभी ये दिखा हुआ है, सेंटेंस दिया हुआ है, ये आप बोल सकते हैं कंक्लूजन के बारे में लिखा हुआ है। अगला चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन आपके सामने कि the sweets face the photograph shown was, तो इसको जो बिल्कुल सही उत्तर होगा नरेटर्स मदर। क्या होना चाहिए, अभी मैं हम लोग जस्ट पढ़े नरेटर मदर्स। अगला क्वेश्चन चलते हैं, the photograph was taken when, हम लोग अभी जस्ट स्टडी किए, टेकन when क्या होगा, the narrator was not even born, क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी इनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, अगला क्वेश्चन चलते हैं, दे वर स्टैंडिंग, जो दे वर, दे वर स्टैंडिंग, इसका जो सही उत्तर होगा at the beach, beach, option number A इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द वर्ल्ड ट्रांसेंट सोथ, इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाना 21 का their monetary of imperial life, option number C इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं, which month of the year has been mentioned in the poem the Lermontov. Most important question है, ये एक पोएम का नाम है, इसका राइटर भी आपको याद होना चाहिए। तो बिल्कुल 22 का जो आंसर होना चाहिए सितंबर, क्या होना चाहिए सितंबर में। उम्मीद करता हूँ कि मैं जितना भी क्वेश्चन बता रहा हूँ आपके एग्जाम में इससे बाहर नहीं पूछे जाएंगे, पर आपको करना है कि अच्छी तरह से पढ़ाई करना है ईमानदारी के साथ। The poet was Walt, Walt What Whitman ask question and who art thou was does those refers to, इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए the sower, क्या होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, question who is the poet of the poem childhood, तो चाइल्डहुड का जो राइटर है वो क्या है, कौन है, वही आपसे पूछा गया है, तो मार्कस नाटर, क्या हो जाएगा नेटर, ऑप्शन नंबर सी इनका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है 25, 25 क्वेश्चन दिख नहीं रहा है, 26 की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन है 25, there was no seeing seeing off between the father and the son, father and the son, father and the son क्या होना चाहिए अंडरस्टैंडिंग, ऑप्शन नंबर ए इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है what is the birds movement compared to, तो बर्ड्स मूवमेंट कैसे करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है तो याद रखिएगा, to the movement for a lizard, option number A B इनका राइट आंसर हो जाएगा।
लिजर्ड मोमेंट कर सकते हैं, पर कैट, ट्रॉपीज और स्नेक नहीं कर सकते। अगला क्वेश्चन चलते हैं। Question I gives back life to my origin, who is the speaker. इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनका सही उत्तर हो जाएगा। अगला वीडियो में जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो है English Core के Model Set नंबर 2। तो my dear student, आपका जो जो सब्जेक्ट है आप कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं वही वही आपको मैं करवाने के लिए हेल्प करूंगा कि कौन कौन से एग्जाम पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। क्वेश्चन है why did the grandmother not accompany the author to his school in the city. तो याद रखिएगा इसका जो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर बी इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं कि what is, what did the spear when the dead body of the grandmother was cried off. इसका जो बिल्कुल सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, what was the name of the boat which the author and boiled for his voyage. इसका जो राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी इनका राइट आंसर हो जाएगा वेब वालकर। अगला क्वेश्चन चलते हैं, who accompanied the writer in his around the world voyage. इसका जो बिल्कुल सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी इनका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इनका राइट आंसर होगा all, all this all the three, यानी तीनों ऑप्शन हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन है 32, the place where exemplary king were the bros of his now just. इसका जो राइट आंसर होना चाहिए option number C valley of kings. क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर सी इनका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, who created the rock garden of Chandigarh. Rock garden Chandigarh कहाँ पे है वो आपसे पूछे गए हैं, तो याद रखिएगा निक चंद। क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर सी इनका निक चंद। Then अगला क्वेश्चन चलते हैं, million standard top to dash. इसका जो बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, what is the Ganga Gangadhar Pant goited of professor of. जो प्रोफेसर थे गंगाधर पंत वो कहाँ के प्रोफेसर थे, तो याद रखिएगा हिस्टोरिक। ऑप्शन नंबर सी इनका राइट आंसर होगा हिस्टोरी। अगला क्वेश्चन चलते हैं, name of the author of the lesson Silk Road. Silk Road के बारे में हर एक साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो क्वेश्चन है Nick Middleton, option number B इनका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है what is the birds movement of compare to. Birds movement compare to जो क्वेश्चन है आपके पास, ये क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है my dear student, question number है 37 की ओर हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन 38 where did Aram and Maud hid the stone white horse. जो व्हाइट हॉर्स के बारे में पूछा गया है वो हो जाएगा in a desert, option number B इनका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इनका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो है वह who वा who wrote the story the address. The address जो एक टॉपिक है उसका राइटर कौन है। My dear student, writer को आप लोग बिल्कुल याद करें। मैं डायरेक्टर से रिलेटेड एक वीडियो और लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए, ताकि कोई भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में ना छूटे। तो इसका जो बिल्कुल सही उत्तर होगा मार्गन मिको, ऑप्शन नंबर डी इनका मार्गन मिको। देन अगला क्वेश्चन चलते हैं, Ranga saw Ratna for the first time at, जो फर्स्ट टाइम जो उनको मीटिंग हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? तो narrator house, option number B. ये क्वेश्चन हर एक साल पूछे जाते हैं, खास करके इनको गौर करें, और ये क्वेश्चन भी हर एक साल पूछे जाते हैं, खास करके इनको गौर करें। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे my dear model set number two के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।